हेलो एवरीवन, जैसे कि आपने देखा हमारे चैनल का मोटो है कि बातें कम काम ज़्यादा में हम बिलीव करते हैं। तो चलते हैं हमारे सेशन की ओर। आज जो है हम फेब और मार्च दोनों मंथ के RANK AND INDEX डिस्कस करेंगे, जो कि आने वाले CHSL, CGL, CDS, AFCAT, MTS, banking, defence ऐसे कई एग्जामों के लिए बेनिफिशियल साबित होगा। चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की ओर। इंडिया की क्या RANK रही इन डेमोक्रेसी INDEX 2020 जो कि रिलीज किया गया इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा? 9, 44, 11, 53। तो इंडिया की RANK रही डेमोक्रेसी INDEX में 53। 2019 डेमोक्रेसी INDEX था तब इंडिया की 51 थी। और ये INDEX जो है रिलीज किया गया इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा, जिसका हेडक्वार्टर जो है लंदन में है और उसे फाउंड किया गया 1946 में। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इंडिया की क्या RANK रही in ultimate military strength index जो कि रिलीज किया गया मार्च 2021 में? 4, 5, 2, 6। तो इंडिया की RANK रही इसमें 4। ये जो INDEX था ये रिलीज किया गया डिफेंस वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट के द्वारा। इसमें जो टॉप 3 मिलिट्री थी वो थी China, USA, Russia. China top पे थे, इसका मतलब ये INDEX बताता है कि चाइना वर्ल्ड्स स्ट्रॉन्गेस्ट मिलिट्री है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। तो आप ये ध्यान रखिएगा, इस INDEX में चाइना ने टॉप किया। और ज़्यादातर मिलिट्री से रिलेटेड INDEX में इंडिया की रैंकिंग 4 आती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंडिया की RANK क्या रही यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में? 129, 111, 139, 110। तो यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में इंडिया की RANK रही 139। 2020 में इंडिया की RANK 140 थी। Apart from Afghanistan all neighbouring countries rank higher than India. देखिए जितने भी नेबर हैं अफगानिस्तान को छोड़ के, जो कि लास्ट हाईएस्ट रैंकिंग में, सबकी जो रैंकिंग थी इंडिया से बेहतर थी। ये बताता है कि जो वहाँ के सिटीजन्स हैं वो इंडिया के सिटीजन्स के मुकाबले ज़्यादा बेहतर हैं। बेहतर नहीं मतलब कि ज़्यादा खुश हैं। इस रैंकिंग को में जो है टॉप किया गया फिनलैंड के द्वारा, उसकी कैपिटल हेलसिंकी है, जबकि लास्ट अफगानिस्तान आया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इंडिया की क्या RANK रही इन 2021 इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी INDEX जो कि रिलीज किया गया यूएस चेंबर ऑफ कॉमर्स के द्वारा? 19, 40, 53, 24। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी INDEX में इंडिया की RANK रही 40। इस INDEX को रिलीज किया गया US chamber of commerce global innovation policy centre के द्वारा। जो टॉप 3 थे इसमें वो थे यूएसए, यूके, जर्मनी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
इंडिया की क्या RANK रही इन 2021 इकोनॉमिक फ्रीडम INDEX? ये ध्यान रखिए, इकोनॉमिक फ्रीडम INDEX है और इसे रिलीज किया गया हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा। 72, 108, 56, 121। तो इंडिया की RANK रही इसमें 121 और 121 RANK आने के बाद ये इंडिया जो है मोस्टली अनफ्री कैटेगरी में आ गया। इसमें जो टॉप थ्री थे वो थे सिंगापुर, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। As per the study conducted by Zutobi, India was ranked as the dash most dangerous road, 5, 4th, 3rd, 9th. तो इंडिया जो है फोर्थ मोस्ट डेंजरस रोड रही इंडिया की। ये जो स्टडी है कंडक्ट की गई जुटोबी, जुटोबी जो है इंटरनेशनल ड्राइवर एजुकेशन कंपनी है जो कि ड्राइवर वो ड्राइविंग सिखाती है। इसमें जो है टॉप पे रही South Africa, Thailand second, USA third. South Africa top पे रही मतलब कि उसकी जो रोड्स हैं वो वर्ल्ड्स डेंजरस रोड है, वहां पे सबसे ज्यादा एक्सीडेंट होते हैं। जबकि नॉर्वे ने टॉप किया वर्ल्ड सेफेस्ट रोड। नॉर्वे की बात करें तो ये ज्यादातर रैंकिंग में काफी अच्छी पोजीशन आती है, इसकी कैपिटल ओस्लो है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस यूनिवर्-, किस यूनिवर्सिटी ने टॉप किया eleventh QS world university ranking? MIT, Stanford, Cambridge, Oxford. तो ये रैंकिंग टॉप की गई एमआईटी के द्वारा। एमआईटी जो है यूएसए की यूनिवर्सिटी है और इंडियन यूनिवर्सिटीज में आईआईटी बॉम्बे ने टॉप किया और इसकी जो ग्लोबली RANK रही वो 172 रही। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है जिसने टॉप किया म्युनिसिपल परफॉर्मेंस INDEX 2020 in less than million category? ध्यान रखिएगा लेस देन मिलियन कैटेगरी की बात हो रही है। न्यू दिल्ली, चंडीगढ़, मैसूर, बेंगलुरु। तो ये टॉप किया गया न्यू दिल्ली के द्वारा। INDEX को है जो है रिलीज किया गया M O H U A के द्वारा। ये स्टैंड करता है ministry of housing and urban affairs. इसके जो मिनिस्टर हैं वो है हरदीप सिंह पुरी। ये INDEX को दो कैटेगरी में बांटा गया, एक लेस देन मिलियन जिसमें टॉप किया न्यू दिल्ली ने और एक मिलियन प्लस जिसमें इंदौर ने टॉप किया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सी सिटी है जिसने टॉप किया ईज ऑफ लिविंग INDEX 2020 in the less than million category? Shimla, Bhubaneswar, Guwahati, Pune. तो लेस देन मिलियन कैटेगरी पे जो है शिमला के द्वारा टॉप किया गया। इसे भी ministry of housing and urban affair के द्वारा रिलीज किया गया। लेस देन मिलियन में इसमें शिमला और मिलियन प्लस में बेंगलुरु के द्वारा। ये कैटेगरीज जरूर ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सी कंट्री है जिसने जो इमर्ज हुई as second most resilience economy in 2021? Germany, India, USA, China. तो ये रही इंडिया। ये जो रैंकिंग्स थी ये रिलीज की गई पीएचडीसीसीआई, मतलब कि PhD chamber of commerce and industry इस रैंकिंग को टॉप किया गया जर्मनी के द्वारा और इंडिया की जो है रैंक रही second most Indian second most resilient economy रही इंडिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनमें से किसने टॉप किया tenth Hurun global rich list को? Jeff Bezos, Elon Musk, Bill Gates, Mark Zuckerberg. तो इस लिस्ट को टॉप किया गया एलोन मस्क के द्वारा। अभी हमने जो जनवरी मंथ में क्वेश्चन डिस्कस किए थे उसमें एलन मस्क की जो है ब्लूमबर्ग बिलियनर में सेकंड रैंक आई थी, जबकि ह्यूरून ग्लोबल रिच लिस्ट में एलन मस्क ने जो है जेफ बेजोस को सरपास करके वर्ल्ड्स रिचेस्ट पर्सन बने। एलन मस्क की बात करें तो ये स्पेसएक्स और टेस्ला दोनों कंपनी के सीईओ हैं। इसमें जेफ बेजोस सेकेंड रैंक पे रहे और बर्नार्ड जो है वो थर्ड रैंक पे रहे, जबकि इंडिया की तरफ से मुकेश अंबानी एट्थ रहे लिस्ट में और जो ये जोंग शैनशैन है ये सेवंथ रहे। जोंग शैनशैन की बात करें, ये Chinese water bottle maker company Nongfu Spring के मालिक हैं। चलते हैं आगे। कौन सी कंट्री है जिसने टॉप किया न्यू कंट्री रेडीनेस इंडेक्स 2021 में, जो कि रिलीज किया गया United Nation Conference on Trade and Development? Indonesia, India, Philippines, Ukraine. तो ये टॉप किया गया इंडिया के द्वारा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इंडिया की क्या रैंकिंग रही in freedom in the world 2021 democracy under siege report, जो कि रिलीज की गई फ्रीडम हाउस के द्वारा? 83, 88, 95, 72। इंडिया की रैंकिंग रही 88। देखिए पहली दफा है जब से रैंकिंग रिलीज हो रही है कि इंडिया को जो है फ्री कैटेगरी से पार्शली फ्री कैटेगरी में रख दिया गया। ये एक बहुत ही खराब चीज़ है एक डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए। जबकि ये रैंकिंग की बात करें जो कि फ्रीडम हाउस के द्वारा रिलीज की गई, फ्रीडम हाउस का अगर हेडक्वार्टर पूछे तो यूएसए में है। ये यूएसए में बेस्ड ह्यूमन राइट्स वॉच डॉग है, ये ह्यूमन राइट्स के लिए लड़ते हैं। चलते हैं आगे। कौन सा राज्य है जिसने टॉप किया second India justice report? Maharashtra, Punjab, Gujarat, Tamil Nadu. तो सेकेंड इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जो है वो टॉप किया गया महाराष्ट्र के द्वारा। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जो है इनिशिएटिव है टाटा ट्रस्ट का। इसमें फर्स्ट रैंक पे महाराष्ट्र, जबकि तमिलनाडु सेकंड, तेलंगाना थर्ड। चलता है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which among the following was the top trading partner of India? China, USA, UAE, Russia. तो टॉप ट्रेडिंग पार्टनर रहा है इंडिया का चाइना। चाइना ने यूएसए को पास करते हुए इंडिया का टॉप ट्रेडिंग पार्टनर बना 2020 में। ये ध्यान रखना 2020 की बात हो रही है।
उससे पहले यूएसए था। और जो टॉप थ्री ट्रेडिंग पार्टनर थे वो साइड में दे रखे हैं। चाइना फर्स्ट रहा, जबकि यूएसए सेकंड और यूएई थर्ड रहा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which capital was ranked as most polluted capital city for third straight year in 2020 World Air Quality Report? Lahore, New Delhi, Kabul, Moscow. तो ये रही न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली जो है तीसरी दफ़ा world most polluted capital city रही। देखिए मोस्ट पोल्यूटेड कैपिटल सिटी, ये ध्यान रखिए, जबकि ग्लोबली जो है वो दसवीं रही, पर जब कैपिटल सिटी की बात आए तो न्यू दिल्ली सबसे ऊपर रही। ये जो है world world air quality report जो है रिलीज की गई स्विस ऑर्गेनाइजेशन आईक्यू एयर के द्वारा। इससे पहले जो है यूएस एयर क्वालिटी INDEX जो था उसमें न्यू दिल्ली सेकंड RANK पे थी और लाहौर टॉप पे थी, जबकि मोस्ट पोल्यूटेड सिटी जो है जिनजियांग ऑफ चाइना रही। Thank you for watching. आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।